अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back again. मैं हूं मोहम्मद वकास, आपका केमिस्ट्री टीचर। आज हम आज हम बात करेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में very interesting and important topic जो है conformational isomerism of cyclohexane. देखिए, जो हमारे पास साइक्लोअल्केन्स हैं, जिसमें जो हमारे पास सिंपलेस्ट और जो सबसे कम कार्बन वाली साइक्लोअल्केन है वो है साइक्लोप्रोपेन, फिर साइक्लोब्यूटेन, फिर साइक्लोपेंटेन, फिर cyclohexane, cycloheptane and so on. ये नाइन्टीज़ में एंड नाइनटीन हंड्रेड एंड फाइव तक ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कि इनकी स्टेबिलिटी को कैसे एक्सप्लेन किया जाए। तो स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करने के लिए हमारे पास बायर स्ट्रेन थ्योरी थी, जो बायर ने, जो जर्मन केमिस्ट थे, उन्होंने प्रपोज की थी और उनको इस पे ना 1905 में नोबेल प्राइज़ भी मिला। उसमें हम बेसिकली जो साइक्लोअल्केन्स हैं उनकी स्टेबिलिटी पे बात करते हैं, लेकिन वो जो थ्योरी थी ना, जो बायर की स्ट्रेन थ्योरी है, उसमें थोड़ा सा जो एक्चुअल स्टेबिलिटी ऑर्डर था और जो बायर स्टेन की थ्योरी के मुताबिक स्टेबिलिटी ऑर्डर था उसमें थोड़ा डिफरेंस था। उस डिफरेंस को स्टडी करने के लिए बेसिकली हमारे पास है conformational isomerism of cyclohexane या conformational isomerism के अलावा एनालिसिस भी लिख सकते हैं आप यहाँ पे। तो बेसिकली हमारे पास यहाँ पे बायर स्ट्रेन थ्योरी थी, Baeyer's Strain Theory. अब ये थ्योरी ना क्या एक्सप्लेन करती है? ये एक्सप्लेन करती है stability order of cycloalkanes. Like अगर हम साइक्लोअल्केन्स की बात करें, साइक्लोप्रोपेन है हमारे पास, इसके बाद साइक्लोब्यूटेन है, इसी तरह साइक्लोपेंटेन है हमारे पास, this one is cyclopentane, और cyclohexane है। अब अगर इनको सबको हम प्लेनर कंसीडर करें ना, प्लेनर, तो वैसे तो ये प्लेनर नहीं है एक्चुअल फॉर्म में, अगर हम इनको प्लेनर कंसीडर करते हैं तो इनमें बॉन्ड एंगल कितने कितने होंगे वो हम ज़रा यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो बॉन्ड एंगल है दो बॉन्ड्स के दरमियान वो होगा सिक्सटी डिग्री का, यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का होगा, यहाँ पे वन ज़ीरो एट डिग्री का होगा साइक्लोपेंटेन में, और cyclohexane में वन ट्वेंटी डिग्री का होगा। लेकिन अगर हम इसकी हाइब्रिडाइजेशन स्टेट को यहाँ पे डिस्कस करें ना, ये सारा कुछ बायर ने अपनी स्ट्रेन थ्योरी में लिखा है। तो ये हमारे पास जो चार तरह के साइक्लोअल्केन्स हैं, इनमें अगर इनको प्लेनर कंसीडर करेंगे तो ये एंगल हमारे पास होने चाहिए, लेकिन चूंकि यहाँ पे हर रिंग में कार्बन एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, तो कार्बन का जो बॉन्ड एंगल है कार्बन टू कार्बन वो होना चाहिए one zero nine point five degree का। तो इसका मतलब यहाँ सिक्सटी और one zero nine point five degree का जो डिफरेंस आ रहा है ना वो फोर्टी नाइन डिग्री है यहाँ पे, और यहाँ बेसिकली ये नाइन्टी डिग्री है, तो जो डिफरेंस यहाँ पे आएगा वो आएगा नाइनटीन डिग्री का। इसी तरह यहाँ पे डिफरेंस सिर्फ वन डिग्री का होगा और यहाँ पे जो डिफरेंस है वो इलेवन डिग्री का आएगा। अगर आप ये डिफरेंस निकालें, देखें ये जो हमारे पास इतने एंगल से ये जो एंगल का चेंज आ रहा है यहाँ पे एक्चुअल में, ये अनस्टेबिलिटी क्रिएट कर रहा है, जितना ज्यादा होगा इसी को हम एंगल स्ट्रेन कहते हैं। अगर हम ये दो एटम्स के दरमियान चूंकि कंसीडर करें, अगर एक एटम के लिए निकालना चाहें तो इसको दो से डिवाइड करेंगे, तो हमने इसको दो से डिवाइड करना है तो हमारे पास यहाँ पे 24.5 डिग्री आएगा, यहाँ पे तकरीबन, आ, ये 9.5 डिग्री आ जाएगा, यहाँ पे 0.5 डिग्री और यहाँ पे ये 5.5 डिग्री का डिफरेंस आएगा। That difference is called angle strain. और इसी चीज़ को बायर ने अपनी थ्योरी में एक्सप्लेन किया। तो ये जितना एंगल स्ट्रेन कम होगा, जितना ये एंगल स्ट्रेन कम होगा उतना ही हमारा साइक्लो अल्केन जो है वो स्टेबल होगा। तो यहाँ पे अगर हम चेक करें तो सबसे ज़्यादा स्टेबल जो है उस वो साइक्लोपेंटेन को होना चाहिए, यानी 5 मेंबर्ड रिंग जो है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल हो, उसके बाद 6 मेंबर्ड क्योंकि उसमें ये एंगल स्ट्रेन थोड़ा कम हो गया, और उसके बाद 4 मेंबर्ड रिंग और सबसे कम स्टेबल यहाँ पे 3 मेंबर्ड रिंग को होना चाहिए। और आपको पता है प्रैक्टिकली ये तो बायर की स्ट्रेन थ्योरी के मुताबिक है ना, मतलब जो बायर ने ऑब्जर्वेशन हमें दी बायर्स के मुताबिक, लेकिन जो एक्चुअल में ऑब्जर्व किया गया ना प्रैक्टिकली उसमें 6 degree, 5 degree, 4 degree and 3 degree ये ऑर्डर बनता है। तो देखें जो हमारे पास एक्चुअल ऑब्जर्व ऑर्डर है वो डिफरेंट है, ये एक्चुअली है जो प्रैक्टिकली हमने देखा, और जो बायर ने अपनी स्ट्रेन थ्योरी में डिस्कस किया उसके मुताबिक ये था। तो एक्चुअल में जो प्रॉब्लम आ रही है वो यहां पे आ रही है, ये आप चेक करें। हम बायर स्ट्रेन थ्योरी कह रही है कि 5 को ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए, हमारी एक्चुअल स्टडी कह रही है 6 ज़्यादा स्टेबल है। तो यहां पे बायर स्ट्रेन थ्योरी थोड़ी सी फेल है, ठीक है। बेसिकली बायर को 1905 में नोबेल प्राइज मिल चुका है इस थ्योरी पे, लेकिन यहां पे आके जो है वो एक्सप्लेनेशन जो है वो नहीं हो पाती, और this one is the drawback of this theory which is Baeyer's strain theory. इस चीज को वेरीफाई किया है हमने किससे, conformational isomerism से, कि जो हमारे पास cyclohexane है ये बेसिकली प्लेनर होता ही नहीं, इसी तरह साइक्लोपेंटेन भी नहीं होता, तो जो इससे हायर मेंबर्ड रिंग है वो भी नहीं है। तो इसका मतलब ये अपनी प्लेनर फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करते, इनमें एंगल स्ट्रेन है, तो उससे बचने के लिए ये अपनी शेप्स को चेंज करते हैं। लेकिन वो जो शेप्स बनेगी जिनको हम Confermers या rotamers कहेंगे, उनकी एनर्जी का डिफरेंस इतना थोड़ा होता है कि हम उसको नॉर्मली ऑब्जर्व नहीं कर सकते। तो इस सारी एनालिसिस से हमें ये हमें पता चलता है कि जो बायर की स्ट्रेन थ्योरी है उसके मुताबिक 5 मेंबर रिंग को ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए 6 से, लेकिन प्रैक्टिकली हमें पता चलता है एक्चुअल स्टडी से कि जो हमारी 6 मेंबर रिंग है वो ज़्यादा स्टेबल है। तो इसलिए स्टूडेंट्स हमें पड़ती है ज़रूरत conformational isomerism of cyclohexane की, जो इस चीज़ को वेरीफाई करती है। तो इस चीज़ को सबसे पहले सजेस्ट किया था ये साइंटिस्ट हैं, सेक्स से इनका नाम है, और इन्होंने इस चीज़ को 1819 में, 1890 में सॉरी, इन्होंने इस चीज़ को सजेस्ट किया कि जो cyclohexane है ये बेसिकली प्लेनर नहीं है, यानी इनका कहना था cyclohexane, cyclohexane not planar, ये प्लेनर है ही नहीं। तो इन्होंने इनकी जो नॉन प्लेनर फॉर्म बताई थी वो दो थी जो सजेस्ट की इन्होंने, इनके मुताबिक वो Chair and boat form थी, बोट फॉर्म जिनको आज हम रोटामर फॉर्म कहते हैं cyclohexane की। बाद में इसी चीज़ को वेरीफाई किया गया और वेरीफाई इसको किया हैसल ने, हैसल ने। और कब किया उन्होंने? 1943 में। आप चेक करो, नोबेल प्राइज मिला 1905 में, अ, बायर को अपनी स्ट्रेन थ्योरी पे, लेकिन ये सजेशन पहले से मौजूद थी, लेकिन इस चीज़ को वेरीफाई जब तक नहीं किया गया तो इस सजेशन को कोई इतनी पजीराई नहीं मिली। तो इस चीज़ को, अ, वेरीफाई 1943 में किया गया, जिसमें ये सजेस्ट, अ, सजेशन को इलेक्ट्रॉन, ये हैसल ने किया, इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन एनालिसिस से, इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन एनालिसिस से उन्होंने ये प्रूव किया कि वाकई ही जो, अ, ये वाली एनालिसिस है कि cyclohexane प्लेनर नहीं है और चेयर और बोट फॉर्म में पाई जाती है, बिल्कुल ठीक है। यानी इन्होंने भी इस चीज़ को कंफर्म किया कि हमारे पास बोट और हमारे पास चेयर फॉर्म्स हैं, Confermers हैं, रोटामर्स हैं फॉर cyclohexane. और उन्होंने ना इस चीज़ को जब रूम टेम्परेचर पे ऑब्जर्व किया तो उन्होंने देखा कि यहाँ से यहाँ तक जो एनर्जी का गैप है ये वाला, ये था तकरीबन, अ, राउंड अबाउट 27.3 किलो जाउल पर मोल। ओके स्टूडेंट्स, तो ये इतना कम गैप है कि इस, इनको हम आइसोलेट नहीं कर सकते, यानी इन Confermers को हम अलग नहीं कर सकते, इन रोटामर्स को हम अलग नहीं कर सकते। तो ये बहुत कम गैप था एनर्जी का। लेकिन उन्होंने ये देखा कि सबसे ज़्यादा जो फॉर्म है वहां एग्जिस्ट कर रही वो चेयर है, इसका मतलब ये स्टेबल हुई, ये वाली फॉर्म क्या हुई, स्टेबल। ये सारी ऑब्जर्वेशन किन की है, हैसल की, on the experimental evidence which is, uh, which was electron diffraction analysis. So ये स्टेबल है और ये वाली लेस स्टेबल है बोट फॉर्म। अच्छा, इसके अलावा भी उन्होंने, अ, चीज़ों को, और ये यहाँ से कंफर्म हो गया कि साइक्लोअल्केन जो है या cyclohexane सॉरी, ये वाली ये प्लेनर नहीं है, ये अपनी दो नॉन प्लेनर ज्योमेट्रिकल फॉर्म यानी चेयर और बोट फॉर्म में पाई जाती है और सबसे स्टेबल वो रहती है चेयर फॉर्म में। तो इसका मतलब ज़्यादा हमें जो, अ, कन्फर्म, अ, कन्फर्मर उसका या रोटामर जो मिलता है वो चेयर मिलता है क्योंकि वो स्टेबल है। और अगर वो बोट में जाना चाहती है तो उसको इतनी एनर्जी चाहिए, तो इसमें वो बोट में भी, लेकिन ज़्यादा स्टेबिलिटी चेयर में है। इसके अलावा बाद में Twisted Boat, Twisted Boat और Half Chair, Half Chair, इन Confermers को भी जो है या इन रोटामर्स को भी ऑब्जर्व किया गया in the study of, uh, analysis for या conformational analysis of cyclohexane में। तो अब हम इस लेक्चर के अगले हिस्से की तरफ मूव करते हैं जिसमें अब हम, uh, conformational isomerism of cyclohexane पढ़ेंगे। अभी जस्ट हमने इसका इंट्रो किया कि क्यों हमें cyclohexane के कन्फर्मेशनल एनालिसिस की तरफ जाना पड़ता है या साइक्लोपेंटेन वगैरह या इसे हायर मेंबर जो साइक्लोअल्केन्स हैं। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम ना लेक्चर के अगले हिस्से की तरफ मूव करते हैं जिसमें हम ड्रॉ करेंगे इसकी चेयर और, अ, जो हमारे पास बोट फॉर्म है और इनको हम स्टेबिलिटी की बेस पे एक्सप्लेन करने वाले हैं, जिसमें हम न्यू मैन प्रोजेक्शन पे भी इसको जो है वो ड्रॉ करेंगे।
तो ये बेसिकली हमें चेयर की फॉर्म में नज़र आ रही है। So this is called chair form, इसको हम चेयर फॉर्म कहेंगे। और निस्बतन ये स्टेबल है क्योंकि इसमें जो मिथाइलिन ग्रुप हैं यानी सी एच टू ग्रुप दो, ये और ये, ये मैक्सिमम दूर हैं एक दूसरे से। तो ये जो चेयर फॉर्म है बेसिकली ये क्या होगी, ये स्टेबल फॉर्म होगी अपनी दूसरी रोटामर फॉर्म जो कि बोट फॉर्म है। तो हम इसको क्या बोलेंगे, ये है boat form. Okay students, so ये जो बोट फॉर्म है निस्बतन अनस्टेबल है, दोनों के कंपैरिजन में ये क्या हुई, अनस्टेबल। उसकी वजह ये मिथाइल मिथाइलिन ग्रुप ज़्यादा क्लोज हैं और इसको हम फ्लैग पोल रिपल्शन कहते हैं। ये रिपल्शन क्या कहलाती है, flag pole repulsion, flag pole repulsion, ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो एक तो ये चीज़, फिर चूंकि हमने इसको चेयर फॉर्म बोला है तो ये ऑब्वियसली स्टेबल है, तो स्टेबल है तो इसका मतलब ये स्टैगर्ड फॉर्म होगी, this one is staggered form. ये मैंने आपको जो साइक्लोब्यूटेन है, सॉरी साइक्लोब्यूटेन कह रहा हूँ, एन ब्यूटेन, उसके conformational analysis में भी चीज़ें एक्सप्लेन की हैं। जो चीज़ स्टेबल होगी उसको हम स्टैगर्ड फॉर्म कहते हैं, न्यूमैन प्रोजेक्शन में भी और वैसे भी हम जानते हैं वो स्टैगर्ड फॉर्म होती, और इसको हम बोलेंगे एक्लिप्स्ड फॉर्म, एक्लिप्स्ड फॉर्म है ये वाली। ओके, अच्छा इसमें भी एक चीज़ याद रखनी है, यहाँ जो हाइड्रोजन जुड़े हैं ना वो एक ही प्लेन ऑफ एक्सिस पे नहीं होते, वो एक्सियल हाइड्रोजन भी हैं और एक्वाटोरियल भी हैं। जो एक ही प्लेन के ऊपर यानी एक्सिस के एक ही लाइन ऑफ एक्सिस के ऊपर होते हैं उनको हम एक्वाटोरियल हाइड्रोजन्स कहते हैं, और जो उनसे परपेंडिकुलर होते हैं उनको हम एक्सियल कहते हैं। तो यहाँ बेसिकली मैं ए सॉरी ई यहाँ पे ये एक्वाटोरियल है और यहाँ से भी ये एक्वाटोरियल, ये हाइड्रोजन अब मैं लगा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप ई और यहाँ पे भी ई, ये एक्वाटोरियल हैं। अब मैं एक्सियल हाइड्रोजन्स को शो कर देता हूँ, ये ए, ए से आप ये सारे हाइड्रोजन्स हैं बेसिकली, तो एक्सियल और एक्वाटोरियल, तो यहाँ एक्सियल, यहाँ भी एक्सियल, तो छह हाइड्रोजन जो है वो एक्सियल पोजीशंस पे हैं, यानी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक्सियल पोजीशन पे, सही है। और छह ही, ये छह हाइड्रोजन होंगे टोटल तादाद में, और छह ही हमारे पास जो हाइड्रोजन है वो एक्वाटोरियल पोजीशन पे हैं, एक्वाटोरियल पोजीशन पे ये भी छह हाइड्रोजन ही होंगे, सही है। तो ये भी आपने एडिशनली याद रखना है। सेम यहाँ पे भी ऐसे ही है, अगर मैं यहाँ पे शो करूँ तो ये एक्वाटोरियल, इसी तरह ये एक्वाटोरियल और ये भी, और यहाँ ई, यहाँ ई, और बाकी हाइड्रोजन जो होंगे वो एक्सियल पोजीशन पे होंगे, यानी ये वाला, इस तरह ये वाला और ये, एंड then यहाँ पे, यहाँ और यहाँ, तो इस तरह यहाँ पे भी बारह हाइड्रोजन जो है। तो अब ना हम इनको यहाँ न्यूमैन प्रोजेक्शन पे भी ड्रॉ कर लेते हैं और देखते हैं किस तरह से हम इनको ड्रॉ करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले आप यूँ सर्कल बना लें, ठीक हो गया। आ, यहाँ ना आप एक हाइड्रोजन और ये सेकंड पे मिथाइलिन ग्रुप बना लें और ऊपर वाले इस पे भी आप हाइड्रोजन शो कर दें। अब, अब आप ना इसके ऊपर जो एक कार्बन एटम, आ, होता है वो आपने बना लेना है। ये जो गोल सर्कल है ये भी एक कार्बन एटम है और ये जो डॉट है ये भी कार्बन एटम है। तो यहाँ पे भी एक मिथाइलिन ग्रुप बना लें। बेसिकली यहाँ ना मैं ये वाली फॉर्म बनाने लगा हूँ, चेयर फॉर्म, जो यहाँ स्टैगर्ड फॉर्म है जिसमें, अ, मिनिमम रिपल्शन है, यानी मिनिमम स्टेरिक स्ट्रेन है, तो जो हमारे पास ग्रुप्स हैं वो मैक्सिमम एक से, अ, एक दूसरे से दूर हैं। तो यहाँ हाइड्रोजन और यहाँ भी हाइड्रोजन, तो ये एक साइड पे बन गया, क्योंकि अभी इसमें टोटल कार्बन जो है वो हमने कितने बनाए गिन लें आप। एक जो बड़े वाला सर्कल है ये कार्बन नंबर एक था, इसके ऊपर जो डॉट है ये कार्बन नंबर दो, ये तीन और ये चार। अभी दो कार्बन और हमने बनाने हैं। तो यहाँ पे आप देखें, आ, ये सर्कल मैंने ड्रॉ कर लिया, ये थोड़ा सा छोटा ड्रॉ हो गया, इसको बड़ा ये लीजिए, ये बड़ा। अब इसके साथ ये, ये क्योंकि साइक्लिक रिंग है तो ये एक दूसरे से बॉन्डेड हैं डायरेक्टली, तो इस तरह से ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, ये मैंने बिल्कुल ऐसे ही बनाया जैसे यहाँ पे पहला सर्कल मैंने ड्रॉ किया। तो यहाँ ऊपर एक और कार्बन है, इसके साथ ये वाला, फिर ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन। तो ये ना इसकी अगेन चेयर फॉर्म ही बनी है। This is the chair form, chair form जो जिसको हम स्टैगर्ड फॉर्म कह रहे हैं, लेकिन ये न्यू मैन प्रोजेक्शन पे है। This one is on Newman projection. तो ये स्टेबल है क्योंकि इसमें जो मिथाइलिन ग्रुप है या हाइड्रोजन है एक दूसरे से मैक्सिमम दूर है। अब इसकी हम देख लेते हैं, आ, जो बोट फॉर्म बनेगी वो भी इसी तरह आप बनाएंगे, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ मिथाइलिन ग्रुप और यहाँ पे हाइड्रोजन। तो अब जो ऊपर वाला कार्बन है वो बिल्कुल ऊपर इक्लिप्स बनाने ना आपने, तो ये मिथाइलिन ग्रुप जो नेक्स्ट कार्बन का है ये इसके ऊपर ही बनाएंगे आप लोग, ठीक हो गया। और ये हाइड्रोजन इसके ऊपर बनाएंगे और इधर से ये वाला हाइड्रोजन इसके ऊपर बनाएंगे। और अब हम दूसरा सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, ये हमारा सेकंड सर्कल हुआ, ये मिथाइलिन ग्रुप ये वाला कॉमन, यहाँ हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन, और इसी तरह यहाँ एक और कार्बन बना के इसके ऊपर ये वाला और ये हाइड्रोजन इसके ऊपर और ये हाइड्रोजन इसके ऊपर। सो यहाँ आप क्लियरली चेक कर सकते हैं कि ये एक दूसरे के बिल्कुल एक्लिप्स हैं, एक दूसरे के बिल्कुल, अ, करीब हैं, ज़्यादा रिपल्शन क्रिएट करेंगे। तो इसी को हम कौन सी फॉर्म कह रहे हैं यहाँ पे, बोट फॉर्म। तो इसी को हमने अब न्यू मैन प्रोजेक्शन में ड्रॉ किया है। तो ये वाली बेसिकली स्टैगर्ड फॉर्म है, अगेन स्टेबल है, और ये वाली जो फॉर्म है इसको हम क्या बोलेंगे एग्जैक्टली, ये हमारे पास एक्लिप्स्ड फॉर्म है, eclipsed form. I hope students के यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर होंगी। ये वाली स्टेबल फॉर्म और ये वाली अनस्टेबल फॉर्म है, इन दोनों के दरमियान जो एनर्जी का डिफरेंस है, एनर्जी का जो डिफरेंस है वो है 27.3 किलो जूल पर मोल, इतना है डिफरेंस एनर्जी का। तो इसके अलावा जो दो फॉर्म्स हैं वो भी मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। देखें इसके अलावा वो Twisted Boat होती, अब ये न्यू मैन प्रोजेक्शन पे नहीं है, ये हम वैसे ड्रॉ कर रहे हैं यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं ट्विस्टेड Twisted boat, this one is called twisted boat form. और एक हमारे पास हाफ चेयर फॉर्म होती है जो सबसे अनस्टेबल होती है, सबसे अनस्टेबल, इसको हम हाफ चेयर फॉर्म कहते हैं। कुछ इस तरह करके आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं। This one is called half chair, half chair form. ये मैंने इसलिए ड्रॉ कर दी हैं, हालांकि यहाँ पे Conformational Analysis of Cyclohexane में ये इतनी ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन में ये हम बनाते हैं, ये भी एनर्जी हमें देखने में मिलती है। तो मोस्ट प्रोबेबली यही दो स्टेट्स हैं जो इंटर कन्वर्ट होती हैं cyclohexane की, लेकिन साथ में हम ये भी ग्राफ में ड्रॉ करेंगे। तो हमारा अगला काम सिर्फ ग्राफ है, एनर्जी ग्राफ जिसको हम कहते हैं, डिग्री ऑफ रोटेशन पे। तो उसके बाद ये हमारा लेक्चर ख़त्म हो जाएगा। आ, जी तो स्टूडेंट्स, अब सिर्फ हमारा ग्राफ रह गया है, तो ग्राफ की तरफ आते हैं। मैंने दोबारा से ये टेक इसलिए लिया है ताकि हमारे टाइम की बचत हो। ऑब्वियसली अगर लेक्चर छोटा होगा तो आपके लिए भी आसानी होगी और ज़्यादा छोटे लेक्चर में मैं ज़्यादा चीज़ें बता सकूं, मैक्सिमम चीज़ें आपसे शेयर कर सकूं, इसलिए मुझे दोबारा से ये टेक लेना पड़ा। तो खैर अब हम ग्राफ की तरफ आते हैं और इस तरह के टेक और भी लेना पड़ते हैं, तो इसलिए अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती होती हैं इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको इनकी ज़रूरत होती है, जो आपकी तरह स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स और वाई एक्सिस है, this one is Y axis जहाँ पे हम पोटेंशियल एनर्जी लेंगे, और यहाँ पे एक्स एक्सिस है जहाँ हम डिग्री ऑफ रोटेशन लेंगे। तो यहाँ हम चेयर कन्फर्मेशन जो सबसे स्टेबल है वहाँ से शुरू करेंगे। तो सबसे बड़ी पीक जो होगी वो यहाँ पे ये वाली जो पीक है, जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बात भी आपसे की थी कि ये हाफ चेयर जो सबसे अनस्टेबल है ये उसके लिए है। तो बेसिकली तो हमने इसके एनालिसिस में इतना कोई इसका ख़ास जिक्र किया नहीं, लेकिन यहाँ पे ये हाफ चेयर है। तो इसके बाद आ, यहाँ पे Twisted Boat बनती है, फिर थोड़ा सा इसका एनर्जी का डिफरेंस रखें, Twisted Boat बनी, फिर चेयर बनेगी, सॉरी बोट बनेगी यहाँ पे, फिर Twisted Boat बनेगी और सो ऑन। इस तरह से ये कंफर्मेशन, कंफर्मेशंस इसकी मुख्तलिफ बनती चली जाएंगी। यहाँ से जहाँ से हमने शुरू किया है ये बेसिकली लोएस्ट एनर्जी पे, सबसे लोएस्ट एनर्जी पे ये बेसिकली चेयर फॉर्म है यहाँ पे, this one is chair form. आ, उसके बाद ये हाफ चेयर है, then ये Twisted Boat है, अभी हम इनका एनर्जी का डिफरेंस भी देखेंगे, और यहाँ पे बेसिकली बोट है, ये वाली फॉर्म यहाँ पे बोट फॉर्म होगी। ठीक हो गया, तो आगे ये कंटिन्यू रहेगा। तो यहाँ से यानी इसकी चेयर फॉर्म से हाफ चेयर का जो एनर्जी का डिफरेंस है ये सबसे ज़्यादा है, ये सबसे ज़्यादा डिफरेंस है, और ये तकरीबन 48.1 किलो जूल पर मोल का होता है। ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, तो यही सबसे अनस्टेबल फॉर्म है। तो यहाँ से जो डिफरेंस है ये वाली Twisted boat का ये तकरीबन इक्कीस इशारिया ज़ीरो किलो जाल पर मोल का होता है। और यहाँ से ही ये जो डिफरेंस है हमारी चेयर फॉर्म से बोट फॉर्म का, यानी चेयर फॉर्म का और बोट फॉर्म का, ये 27.3 किलो जाल पर मोल है। तो जैसे कि मैंने पहले आपसे शेयर किया है। तो ये स्टूडेंट हमारा ग्राफ है। अगर आपको ये वीडियो आ, समझ आ गई है तो इसको मैंने पहले भी बोला लाइक और शेयर कर दें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और इस तरह के मज़ीद लेक्चर्स जो है वो मैं आपके लिए बना सकूं। तो आज हमारा कन्फर्मेशनल isomerism जो है वो हमने शुरू किया था इथेन से, फिर एन ब्यूटेन से और अब cyclohexane पे आज ख़त्म हुआ। तो एक लेक्चर जो है अभी बाकी है मेरा ज्योमेट्रिकल isomerism पे, तो वो जैसे ही नेक्स्ट लेक्चर का मुझे टाइम मिलेगा तो वो भी मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा। अल्लाह हाफिज़।